छाता बारिस नहीं रोक सकता लेकिन बारिस में खरे होने का होसला जरूर देता है। ठीक उसी प्रकार आत्म विश्वास सफलता की गरांटी तो नहीं देता लेकिन सफलता के लिए संघर्स की प्रेणा जरूर देता है। वजीरों से मत डरे शहंसा तु हुकूमत का सर्ताज है हारा भले ही तु वक्त से है दिलों में आज भी तेरा राज है। जब तूटने लगे होसले तो याद रखना बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते। ढूंड लेना अंधेरे में ही मंजिल अपनी क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। रात में उड़ा देती हैं कुछ जिम्मेदारियां घर की वरना रात में जागने वाला हर शक्स आशिक नहीं होता। मैं सुक्रकुजार हूँ उन तमाम लोगों का जिन्होंने बुरे वक्त में मेरा साथ छोड़ दिया क्योंकि उन्हें भरोशा था कि मैं मुसीबतों से अकेले ही नहीं पड़ सकता हूँ। ज्यादा बात करने वाले कुछ नहीं कर पातें और कुछ कर दिखाने वाले ज्यादा बात करने में यकीन नहीं रखतें। भाग्य से जितना अधिक उम्मीद करेंगे वह उतना ही निरास करेगा कर्म में विश्वास रखिए आपको अपनी अपेक्छाओं से हमेशा अधिक मिलेगा जीत निस्चित हो तो कायर भी लड़ सकते हैं बहदुर वो कहलाते हैं जो हार निस्चित हो फिर भी मैदान नहीं छोड़ते हैं मनजल इनसान के हौसले आजमाती है सपनों के पड़दे आँखो से हटाती है किसी भी बाद से हिम्मत मतहारना क्यूंकि ठोकर ही इनसान को चलना सिखाती है जिनके उपर जिम्मेदारियों का बोज होता है उनके पास रूठने और तूटने का वक्त नहीं होता कर्म भूमी की दुनिया में श्रम सभी को करना है भगवान सिर्फ लकीरे देता है रंग हमें ही भरना है मैं आपके साथ हूँ या मेरा भाग्य है गीता में लिखा है अगर आपको कोई अच्छा लगता है तो अच्छा वो नहीं बलकि अच्छे आप हो क्योंकि उसमें अच्छा ही देखने वाली नजर आपके पास है चाय और चरित्र जब भी गिरता है तब ऐसा दाग लगाता है जो धोने से भी नहीं जाता जमाना भी कितना अजीब है नाकाम देखकर हसता है और काम्याब देखकर जलता है या तो रिस्क उठाईए और आगे बढ़िये या फिर रिस्क ना उठाकर अपने लिए खुद ही एक रिस्क बन जाईए शब्द तो यदा कदा चुपते ही रहते हैं सबके जब मौन चुप जाए किसी का तो समल जाना चाहिए तूफान का आना भी जरूरी है जिन्दगी में तब जाकर पता चलता है कि कौन हाथ छुडा कर भागता है और कौन हाथ पकर कर किसी को धोखा दे कर ये मत सोचो कि वो कितना बेवकूफ है ये सोचो कि उसे तुम पर कितना भरोसा था